तारीक पे तारीक तारीक पे तारीक और तीस-तीस साल बाद जो मामलों में नयाय मिलता है एक नीजी विद्याले में उनको रोका जाता है मानिवर उनको खिछडी के साथ नसीले पदार्द दिये जाते हैं F.I.R. नहीं लिखी जाती F.I.R. मानिवर आपने इस गंभीर मामले को सदन में उठाने का मुझे मौका दिया मानिवर बेटियों की सुरक्षा एक गंभीर सवाल बनी हुई है पूरे देश में और ऐसा ही एक मामला मुझफर नगर का आया है मानिवर 17 लड़कियों को प्रैक्टिकल की परिच्छा के नाम पे 18 नॉम्बर को उनके गाउं से ले जाया जाता है ये कहा जाता है कि दो दिन तुम्हें प्रैक्टिकल परिच्छा के लिए रहना पड़ेगा उनके परिवार को बहला फुसला के उन बच्चियों को ले जाया जाता है एक नीजी विद्ध्याले में उनको रोका जाता है मानिवर उनको खिच्डी के साथ नसीले पदार दिये जाते है और उन बच्चियों के साथ योन सोसन होता है योन सोसन करने के बाद उनको धमकाया जाता है दराया जाता है और कहा जाता है कि अगर तुमने जुबान खोली तो तुम्हारी प्रैक्टिकल परिच्छा में तुमको फेल कर दिया जाएगा मानिवरों बच्चियां घर आती हैं अपने परिवार के पास आती हैं और बहुत संकोच से बहुत तकलीफ से कई दिनों के बाद उनमें से एक बच्ची ने इस पूरी घटना का खुलासा किया मानिवर उसके बाद उसका परिवार ठाने पे जाता है FIR नहीं लिखी जाती कोतवाली में जाता है FIR नहीं लिखी जाती SSP के पास पूरा परिवार जाता है तब जाके बड़ी मुश्किल से इस मामले में FIR लिखी जाती मानिवरों मैं आपके माध्यम से हाथ जोड़के इस सरकार से प्राफना करूँगा क्रिपा करके ऐसे दुर्दान तप्रादियों को सक्से सक्स सजा मिलनी चाहिए जिसका उदाहरण पूरे देश में दिया जा सके सत्रा सत्रा बच्चियों के साथ यह उन सोसल मानिवर शत्रा सत्रा बच्चियों के साथ और मानिवर मैं आपके माध्यम से अपील करूँगा सरकार से बिनमरता पुरवक अपील करूँगा इस पूरे मामले को फास्ट्रेक कोट बना के सुनवाई कीजाए मानिवर यह तारी मानिवर मैं आप से अपील करना चाहता हूँ आपके माध्यम से सरकार से फास्ट्रेक कोड बनाके छे महीने के अंदर जो दोसी है इस घटना के उनके खिलाब सक्स सक्स सजा उनको दी जाए जिसका उदारन पुरे देश में बने कि ऐसी घटनाएं दोबारा करने की हिम्मत हमारे देश में कोई दिखाना सके बहुत बहुत धन्यवाद करें तो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हाँ हमारे चानल को सब्सक्राइब करना न भूले ताकि देश विदेश के जुड़ी खबरे आप मिर्श न करें क्योंकि करोना काल में दो गस दूरी मास्क है जरूरी नमस्कार